आपका क्या विज़न है? आप क्या सोच रहे हैं राजनीति में? क्या आपको एमएलए एमपी वगैरह बनना है?
ना, ज़रूरत ही नहीं।
मतलब ज्वाइन करने क्या मकसद है?
ज्वाइन करने के पीछे मकसद ये है कि हम लोग जो जनसुराज की भावना है या जो असल मुद्दे हैं वो जनता तक पहुंचा पाएँ। मेरे वालिद की थी और ज़ाहिर सी बात है कि आपके फादर का कुछ बिजनेस होगा तो आप जाते होंगे। मैं इसको कुछ बड़ा वो नहीं समझता, मैं इसको भुनाना नहीं चाहता। कई लोग
नहीं लोग सोचते हैं कि मैं उस जगह पे हूँ कैसे इतना डॉक्टर बन पाऊँगा?
आ, डॉक्टर बनना देखिए क्या होता है कि बात मेहनत की है, बात धुन की है।
कुछ हालात मतलब
मेरे जुनून का नतीजा ज़रूर निकलेगा, इसी स्याह समुंदर से नूर निकलेगा। अगर आपने ठान लिया है, कोशिश कर लिया है, करना है, तो यार इसके लिए कोई अलग से पॉइंट नहीं होना चाहिए कि मेरे फादर ऐसे थे और मैं तब गया था। वो ये है कि आप अपना बेस्ट पॉसिबल जो अचीवमेंट कर सकते हैं लाइफ के लिए वो करें, समाज के लिए जो सबसे अच्छा सोच सकते हैं, जो कार्य कर सकते हैं उसको करने की कोशिश करें। इस दौरान में अगर कुछ बन जाते हैं, समाज के लिए कुछ अचीव कर पाते हैं, परिवार के लिए कर पाते हैं, तो ये एक शहर में मैं एक शिक्षा संस्थान भी चलाता हूँ, दो तीन फ्री कोचिंग्स भी चलती हैं, इसके अलावा स्कॉलरशिप का प्रोग्राम हम लोग चलाते हैं। तो ये कोशिश रहती है कि अगर बच्चे पढ़ लिख जाएंगे और अपने आप का विकास कर पाएंगे। देखिए, एक जुगनू को छुपा पाना आसान है, एक दिए को छुपाना आसान है, लेकिन चांद और सूरज को छुपाना। देखिए, राजनीतिक होना, मैं कभी भी सिंपल आदमी नहीं था, मैं राजनीतिक तो शुरू से। अगर आपकी राजनीतिक समझ है, आप समाज से सरोकार रखते हैं, आपको ताज्जुब होगा कि किस तरह से राजनीतिकों के जो फैसले होते हैं आम आदमी के जीवन को प्रभावित करते हैं, तो आप बिना इन्वॉल्व हुए रह नहीं। अभी एक बंदा है, कुछ मोनू ऐसे कुछ करके नाम है, उसने एक वीडियो डाल दिया कि मैं आ रहा हूँ, फिर उसमें मैं आप नाम आप भी जानते हैं, हरियाणा के जो होम मिनिस्टर हैं उन्होंने कहा कि भाई हमारा संरक्षण भी है उसको, फिर वो उसमें कुछ दूसरी समुदाय के लोग ओवर रिएक्ट कर गए, फिर आप देखिए वो दंगा कहाँ तक फैला, अब वहाँ और क्या चीज़ें हो रही हैं।
हाँ मोनू मानेसर नाम है। मेवात में भी हुआ था
तो नफ़रत की पूरी राजनीति दस साल से की जा रही है। आप टीवी चैनल्स पर डिबेट सुन लेंगे तो इस तरह का है। अभी एक नाम लेके कहना शायद बेहतर ना हो, एक एंकर ने कहा कि final solution, final solution, permanent solution, final solution, वो हिटलर का हिट, हाँ हिटलर के हिटलर विश्व युद्ध के नहीं, हिटलर ने first world war second world war के बीच यहूदियों के लिए इसका इस्तेमाल किया था।
permanently permanently हाँ ये वर्ड ये वर्ड हाँ विश्व युद्ध के दौरान यूज़ किया गया था बिल्कुल। हम्म, हाँ बिल्कुल। हाँ इस्तेमाल किया गया
तो ये एक, एक तरह से दस साल से जो राजनीति की जा रही है, अब इसका फसल आप बीजेपी ज्वाइन कर लेते हैं। आपको लगता है कि प्रशांत किशोर के बराबर का बीजेपी में कोई यहाँ नेता है? प्रशांत किशोर बीजेपी में रह जाते, आराम से कम से कम अनुराग ठाकुर की जगह सूचना प्रसारण मंत्री ही बन जाते, या अगर नीतीश कुमार के पीछे लगू लगे रहते तो यहाँ कम से कम एटलीस्ट नंबर टू तो थे ही प्रशांत उनके पास से नीतीश कुमार के बाद। शर्मसार करने वाली बात है।
जी।
लेकिन इसमें ख़ास तौर पे ये भी बहुत इंपॉर्टेंट बात हो जाता है कि ये एक बार तो हुआ नहीं, हमारा जो खून है ना वो सेलेक्टिव खोलता है। उसके पहले ब्रजभूषण सिंह का मामला हुआ था, तो क्या हो गया ब्रजभूषण सिंह के मामले में?
चार क्लीन चिट मिल गई क्लीन चिट मिल
छोड़ दीजिए, मैं वो नहीं, डिटेल में नहीं जानना चाहता। इन्होंने कहा भी, जब उस पर एक स्टेटमेंट दिया साहब ने, एक स्टेटमेंट दिया, उस पर भी उन्होंने कहा कि इस तरह की घटना कहीं भी हो, आसाम में हो, राजस्थान में हो, छत्तीसगढ़ में हो या मणिपुर में हो, तो यहाँ भी वो राजनीति तो उनके अंदर ये भावना डाल दी गई है ना मीडिया के थ्रू। दस साल से, दस साल से ये जब वो चल रहा था, जब कोविड आया था, तो पूरा मीडिया ऐसे बिहेव कर रहा था जैसे किसी खास समुदाय के वजह से कोविड फैल रहा है। रेडियो रवांडा करके कभी आप देखेंगे तो एक पूरा प्रोपेगेंडा का रवांडा में वो था, उसके बाद से बड़ा जीनोसाइड हुआ।
रेडियो जी।
तो आज हमारे यहाँ रेडियो रवांडा के दस दस चैनल है, वहाँ एक चैनल था।
वहाँ पे
तो ये एक नैरेटिव सेट।
उनको जाने का है, चार बजे फिर उनको वापस आना है, रोज जाँच बैठ रहा है, इसको लेकर क्या आपकी राय है?
ये देखिए, मैं इसको समझता हूँ कि जनसुराज के कार्यक्रम के बाद ही हुआ है, ठीक है। इसको जातीय जन, आपके दो सवालों के दोनों अनरिलेटेड है। जातीय जनगणना को छोड़ देते, इस पे बात कर लेते हैं। डेफिनेटली पिछले दो तीन महीनों में शिक्षा का स्तर और स्वास्थ्य के स्तर में सुधार आया है।
जन सुराज की उपलब्धि है।
जन सुराज के विचारधारा में हम लोगों जो चुनाव पहल देख सकते हैं, आने वाले समय में हमारे लोग चुनाव लड़ेंगे, जीतेंगे, हारेंगे, वो अलग बात है।
ज़्यादातर योगदान के के पाठक जी का।
हमारा बड़ा प्रयास जो है वो व्यवस्था परिवर्तन का है। व्यवस्था परिवर्तन लोग समझते हैं कि अच्छा ये चाहते हैं कि ये हट जाए वो आ जाए, नहीं, हम जनता को जागरूक करना चाहते हैं कि जनता सही मुद्दों पे बात करे। के के पाठक का काम वाकई बहुत अच्छा है।
के के।